हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे vygotsky theory एक मिनट में। आपके सामने एक लाइन लिखी है, vygotsky रशिया के एसएलसी से पढ़ा। इसका मतलब क्या है? vygotsky रशिया, रशिया के साइंटिस्ट थे। एसएलसी एक दिल्ली में यूनिवर्सिटी है, श्यामलाल कॉलेज करके, तो उससे रिलेट करेंगे एसएलसी। इन्होंने तीन एस्पेक्ट बताए थे, एस से सोशल, एल से लैंग्वेज, सी से कल्चर। इन तीनों को इन्होंने डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना है। ठीक है, कौन कौन से? सोशल, कल्चर, लैंग्वेज। ठीक है, उसके बाद इनकी तीन इंपॉर्टेंट टर्म और थी, उन्हें समझते हैं। पहली जेडपीडी। जेडपीडी होता है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। इसमें वो जोन होता है जिसमें हम जिसकी भी हेल्प कर रहे हो उसे उसके मैक्सिमम पोटेंशियल तक पहुंचा सके। ठीक है, सेकंड है स्काफोल्डिंग। स्काफोल्डिंग एक टेम्पररी हेल्प है। और M K O more knowledgeable other, ये हर वो पर्सन होता है जिसे हमसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो और वो हमारी हेल्प करे। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।